नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार, जो कि हमें 2021-22 का डेटा हमारे विद्यालय के अनुसार भरना है, उसके बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दिया जा रहा है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं या सीधा प्ले स्टोर में जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही हम डाउनलोड होने के बाद ऐप को खोलते हैं तो इस तरीके से हमारे सामने इंटरफेस आता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लॉगिन, साइन अप का ऑप्शन दिख रहा है। तो सबसे पहले हम साइन अप बटन पे क्लिक करते हैं। तो साइन अप पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारा यू डाइस कोड पूछा जा रहा है, तो यू डाइस कोड यहाँ पे हम एंट्री कर लेते हैं। इस तरीके से यू डाइस कोड एंट्री करने के बाद हम सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। तो सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। सबमिट बटन पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं, हमारे स्कूल का data, U DISE code, name of school, state, district, block name, village या पहले से फिलअप हुआ आ जाता है। एड्रेस ऑफ द स्कूल में वहाँ हम अपना संकुल ब्लॉक का नाम ऐड कर सकते हैं। नेम ऑफ रिस्पोंडेंट में यहाँ आप जो भी भर रहे हैं, कोई भी टीचर या एचएम जो भी है, यहाँ पे अपना नाम भर सकते हैं। डेजिग्नेशन ऑफ रिस्पोंडेंट में जो भी है, आप टीचर हैं या प्रिंसिपल, हेड मास्टर जो भी हैं, in charge head of the school है या other staff of the school है, वो यहाँ पे क्लिक कर लेना है। Phone number of the school, school का phone number, contact detail of respondent, mobile number यहाँ पे भर सकते हैं और ईमेल आईडी यहाँ पे भर देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम अपना पासवर्ड जनरेट कर लेते हैं और कंफर्म पासवर्ड करने के बाद फिर से हम साइन अप पे क्लिक करते हैं। इस तरीके से करने के बाद हमारा जो पासवर्ड है वह बन जाता है। उसके बाद दोबारा हम साइन इन पे क्लिक करेंगे। साइन अप की प्रक्रिया पूर्ण करने के बाद हम दोबारा लॉगिन पे आते हैं और यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करते हैं। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद हम विद्यालय का अपना डाइस कोड यहाँ पे फिलअप करते हैं। फिर जो हमने पासवर्ड साइन अप के समय जनरेट किया था उसे यहाँ पे डालते हैं। वह आपके जो ईमेल आईडी डाला था वहाँ पे भी आप अपना जो पासवर्ड है वहाँ देख सकते हैं। फिर यहाँ पे हम लॉगिन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देते हैं हम वाइल यूजिंग द ऐप. इस तरीके से हमारे सामने स्कूल का डेटा आ जाता है जो हमने भरा था। नंबर वन से लेकर एट तक का जो हमने डेटा पहले भरा था वही है। इसके बाद का आगे का नंबर नाइन से स्कूल मैनेजमेंट, तो यहाँ पे आप जो भी स्कूल है आपका प्रकार है वहाँ पे ऐड कर लेंगे। स्कूल टाइप जो भी है रेसिडेंशियल है या डे स्कॉलर है यहाँ पे भर लेंगे। कैटेगरी आप स्कूल सेलेक्ट कर लेंगे। स्कूल टाइप बॉयज़ या गर्ल है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। And uses of school premises, तो यह सिंगल स्कूल है या सिंगल शिफ्ट है, सिंगल स्कूल डबल शिफ्ट है, जो भी आपका ऑप्शन आता है यहाँ से आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। ईयर ऑफ स्टेब्लिशमेंट या स्कूल की स्थापना कब हुई थी यहाँ पे आप भर सकते हैं। Location of the school, rural rural है कि अर्बन है यहाँ से भर सकते हैं। Name of the board, number of students, number of children with special needs, number of teachers and staff कितने हैं, and has the school develop and implement a Swachh action plan S A P yes और नो, और is the school aware of the requirement of the standard operating procedures for sustaining water sanitation and hygiene in school, यहाँ से भर सकते हैं यस और no. Has the school won award, पिछले साल अगर कोई अवार्ड जीता है तो यहाँ पे 2016-17 और 17-18 की जानकारी मांग रहे हैं, इसके आधार पे आप यहाँ भर सकते हैं। तो इन सभी को कंप्लीट करने के बाद आप सबमिट बटन पे हमें क्लिक करना है। तो सबमिट बटन पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं यह हमारा फॉर्म कंप्लीट हो जाता है। इस तरीके से मैंने फिलअप कर दिया है तो पहले से ही सबमिट दिखा रहा है। तो इस तरीके से हमारा यह प्रक्रिया पूर्ण होता है। इसके आगे का स्टेप आगे हम जानते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे नीचे बॉटम में आप देख पा रहे हैं primary information, survey, about S V P और मोर दिख रहा है। तो यहाँ पे हम सर्वे पे क्लिक करते हैं। सर्वे पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अलग अलग ऑप्शन है, water, toilets, hand washing with soap, operation and maintenance, behaviour changes and capacity building, COVID nineteen, photos और फाइनल सबमिशन। इस तरीके से ऑप्शन देख पा रहे हैं यहाँ। यहाँ पे आप जिस भी ऑप्शन को आपको भरना है वहाँ पे आप क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा हिंदी में भरने का और इंग्लिश में। तो यहाँ पे आप हिंदी में इसको चेंज कर सकते हैं लैंग्वेज को, तो यहाँ से चेंज कर लेंगे। और इस तरीके से यहाँ एक से लेकर नौ बिंदु तक दिया गया है। वाटर जो पानी से संबंधित विद्यालय की जो आपूर्ति होती है या उनकी शुद्धता से संबंधित, तो यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो इस तरीके से आप अगला ऑप्शन आते जाता है, इसे हम भरते जाते हैं। पहला ऑप्शन मैंने भर लिया है। तो इस तरीके से यहाँ पे ग्रीन कलर में सब इस तरीके से सबमिट पे आप क्लिक करेंगे। तो सबमिट में क्लिक करने के बाद जो भी ऑप्शन आप फिलअप कर रहे हैं वह हंड्रेड परसेंट शो होगा। जैसे नीचे का ऑप्शन आप देख पा रहे हैं जीरो जीरो परसेंट में शो हो रहा है, तो यहाँ पे हम वहाँ पे क्लिक करेंगे और जैसे ही भरते जाएंगे अलग-अलग ऑप्शन है वह हमें आता जाएगा और हमारे विद्यालय में जो सुविधाएं हैं उसके अनुसार हम इन सभी को भरते जाएंगे। इन सभी ऑप्शंस को कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम देख पा रहे हैं यहाँ पे water, toilets, hand washing with soaps, operation and maintenance, behaviour change and capacity building, COVID nineteen से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आंसर इससे संबंधित है, जैसे देख पा रहे हैं आप वाटर से संबंधित नौ, टॉयलेट्स में बारह, हैंड वॉशिंग में छः, ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस में तेरह और behaviour change and capacity building में सेवन, सात, कोविड नाइन्टीन से संबंधित बारह प्रश्नों के हम आंसर दे चुके हैं। जैसा हमने पहला बताया था वाटर से, वैसी सभी का आंसर हमको विद्यालय में जो सुविधाएं हैं उसके अनुरूप देना है। फिर इसके बाद महत्वपूर्ण है फ़ोटोज़। फ़ोटोज़ में हमें नौ ऑप्शन देख रहे हैं, नौ फ़ोटोज़ अपलोड करने होंगे। इसके लिए हम पहले से ही विद्यालय से संबंधित जो भी ऑप्शन है उसके फ़ोटो खींच के हम विद्यालय में रख लेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे कि यहाँ पे सेलेक्ट ऑप्शन है तो सेलेक्ट पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद लोड फ्रॉम गैलरीज या यूज़ कैमरा का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से हम सेलेक्ट करके फ़ोटो को अपलोड कर लेंगे। इसी तरीके से नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, एक ऑप्शन कंप्लीट होने के बाद अगला ऑप्शन आएगा। इस तरीके से करने के बाद यहाँ पे हम फ़ोटोज़ अपलोड करने के बाद फाइनल सबमिशन कर लेंगे। इस तरीके से कार्य होने के बाद हमारा स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार एस वी पी सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस का कंप्लीट हो जाएगा। अगर इससे संबंधित आपके और कोई प्रश्न है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.